Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार फायरमैन के 2380 पदों के लिए CSBC द्वारा बिहार के अलग अलग परीक्षा केंद्र पर 27 मार्च 2022 को दो शिफ्ट में लाखों अभ्यर्थियों का एग्जाम कंडक्ट कराया गया। 70 परसेंट अभ्यर्थी इस एग्जाम में पार्टिसिपेट किए हैं। काफ़ी अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि सर जो 2380 पद है इसके कितने गुना रिजल्ट दिया जाएगा और कितने स्कोर के रेंज में अगर आता है तो हमारा रिजल्ट हो जाएगा। इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। मैं बताऊंगा कि मेल और फीमेल जो भी अभ्यर्थी हैं अगर इस रेंज में आते हैं या आप बोल सकते हैं इस कट ऑफ के रेंज में आते हैं तो आपका रिजल्ट आना तय है। और रिजल्ट को क्या क्या प्रभावित कर रहा है ये भी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। इससे अधिक आपका CUT OFF नहीं जाएगा जितने मैं बताने वाला हूं, और वो कारण भी मैं बताऊंगा कि इससे अधिक क्यों नहीं जाएगा। सबसे पहले देख लीजिए कि टोटल तेईस सौ अस्सी पदों के लिए आपका एग्जाम कंडक्ट कराया गया है। पुरुष का टोटल सीट यहाँ पर दिया हुआ है, महिला का टोटल सीट यहाँ पर दिया हुआ है। ये आपको ध्यान रखना होगा कि जो महिला का सीट होता है पैंतीस परसेंट ऐसे ओवरऑल सीट आरक्षित रहता है, और जो पिछड़े वर्ग की महिला है उनका प्लस तीन परसेंट सीट जो होता है आरक्षित रहता है। तो एक एवरेज में मान लीजिए अड़तीस परसेंट सीट आरक्षित रहता है, ठीक। और इसी के पाँच गुना रिजल्ट दिया जाता है। कहने का मतलब कि जो सामान्य वर्ग का सीट है पुरुष का, इसके पाँच गुना और महिला के पाँच गुना पास किया जाएगा। ओवरऑल जो आपका मेरिट बनेगा वो फिजिकल पर बनेगा। फिजिकल जो होता है हंड्रेड नंबर का होता है, जिसमें पचास अंक होते हैं। दौड़ में पच्चीस अंक, गोला फेंक में पच्चीस अंक, हाई जंप में होते हैं, और इसी में अधिक अंक आपको लाना पड़ेगा। जिन अभ्यर्थियों का ये आपको तेईस सौ अस्सी पदों के पाँच गुना रिजल्ट में आता है। कहने का मतलब जो भी रिजल्ट रिटर्न में देते हैं उनका ही फिजिकल कंडक्ट कराया जाएगा। अब चलिए मैं यहाँ पर कुछ आपको जानकारी दे देता हूँ। देखिए लेवल जो था टेंथ लेवल बताया गया था, वही लेवल था। एग्जाम की तैयारी करने के लिए आपको अच्छा खासा समय भी मिला हुआ था। कहीं कहीं पेपर लीक का मामला आ रहा है, कहीं कहीं जो सेंटर है जैसे कि आरा के जो सेंटर पर मैंने वीडियो बनाया था, या कहीं लिमिटेड देखा जा रहा है, ठीक। तो रिजल्ट आने के बाद खुद ही पता चल जाएगा कि उस सेंटर पर कितना रिजल्ट हो रहा है, क्योंकि सेंटर देखिए अगर एवरेज तौर पर जहां जहां जिस रेंज में लड़के हैं अगर रिजल्ट देता है और शिफ्ट वाइज भी अगर रिजल्ट लगभग उतना ही देता है तो लड़के बराबर हो जाते हैं। ईमानदार लड़के, पढ़ने वाले लड़के अपने स्थान बना लेते हैं। और इस बार देखा गया है कि जो रिपोर्टिंग टाइम बीस मिनट घटाया गया है उसका भी प्रभाव दिखाई दिया है। जैसे कि नौ चालीस तक आपको एंट्री कर लेना था मॉर्निंग शिफ्ट में और एक चालीस तक आपको इवनिंग वाला या सेकेंड शिफ्ट में कर लेना था। इसके चलते जो है काफ़ी अभ्यर्थी जो है पहले ही एंट्री किए साढ़े नौ बजे से करीब, ठीक। लेकिन कुछ जगह पर मोबाइल भी अंदर गया है, तो क्या मोबाइल अंदर जाने से पूर्णतः चोरी कोई कर पाता है? ये ऐसा नहीं है। सर्च करेगा, इधर उधर देखेगा, फिर सर्च करेगा, ऐसे में कर कर वो ज़्यादा से ज़्यादा साठ से सत्तर क्वेश्चन अगर ज़्यादा ये होगा तो वो पहुंच पाता है। वैसे अभ्यर्थी जो पढ़ने में अपने बल पर विश्वास रखते हैं, मेहनत करते हैं, वो अपने तैयारी कर कर उस लेवल तक गए थे और अच्छा खासा स्कोर कर कर आए हैं वो जो भी तैयारी किए थे। चलिए मेन मुद्दा पर हम आते हैं कि और भी CUT OFF. देखिए CUT OFF बताने से पहले मैं आपको बता दूं, बहुत से अभ्यर्थी ओएमआर सीट में फिर भी गलती कर पाए, जो कि हजारों बार मैंने समझाया है। अपना क्वेश्चन बुकलेट नंबर में कोई आपको अपना सिग्नेचर ही छोड़ दिया है, कोई क्वेश्चन बुकलेट नंबर गलत वगैरह भर दिया है, रोल नंबर गलत भर दिया है, और कोई कोई तो अभी जो बहुत से अभ्यर्थी ये बोले कि सर हम एक ही क्वेश्चन में मुझे लगा कि वो आंसर गलत है तो मैंने काट कर व्हाइटनर लगाकर दूसरा क्वेश्चन रंगा। कोई बोल रहा है मैं काट कर दूसरा रंग दिया, तो उसमें क्या होगा? देखिए ये वाला जो पोर्शन होता है ना, अगर इसमें अगर मान लीजिए कि अब पहला क्वेश्चन है उसका पहले आप सी यहाँ पर रंग दिए और फिर उसे काटते हैं और डी रंगते हैं, तो समझिए ये खत्म हो जाए, आपका क्वेश्चन का वैल्यू ही खत्म हो जाता है, ठीक। एक बार ध्यान में रखिएगा। अगर निगेटिव मार्किंग रहता है तो यहाँ से निगेटिव मार्किंग आपका कट जाएगा, तो इस एग्जाम में निगेटिव मार्किंग भी नहीं है, एक बार ध्यान में रखिएगा। और थर्टी परसेंट, देखिए थर्टी परसेंट वाला मामला क्या है कि थर्टी परसेंट जो CUT OFF रखा गया, मतलब कि थर्टी परसेंट जो है ये पासिंग रखा गया है। जैसे बोला जाता है ना कि मैट्रिक में थर्टी, थर्टी परसेंट लाइएगा तो आपको पास माना जाएगा, ठीक। तो ये थर्टी परसेंट कम से कम अगर मान लीजिए कितना भी CUT OFF जाएगा तो वो थर्टी परसेंट से नीचे नहीं जाएगा, थर्टी परसेंट से नीचे वाले फेल हो जाते हैं। इससे अधिक ही कभी भी CUT OFF जाता है और जो जाता है वो आप सभी लोग जानते हैं। हंड्रेड क्वेश्चन पूछा हुआ था, आपको दो घंटे का समय मिला हुआ था, इसमें से आपको ओएमआर सीट भरना भी था, क्वेश्चन भी बनाना था, और इसमें टोटल एक क्वेश्चन पर एक नंबर मतलब है और नेगेटिव नहीं है। मैंने यहाँ पर देख लीजिए ये भी दिया है कि जो पाँच सौ छियानवे परीक्षा केंद्रों पर एग्जाम हुआ है तेईस सौ अस्सी पदों के लिए, इसमें सत्तर परसेंट अभ्यर्थी उप-, आपको उपलब्ध थे, जिसमें से कितने अभ्यर्थी ने एडमिट कार्ड जारी किया गया था, तो छह लाख नवासी हजार पाँच सौ चौरानवे, मतलब कि लगभग छह लाख नब्बे हजार अभ्यर्थियों का एग्जाम होने वाला था। लेकिन इसमें से आप देखिएगा सत्तर परसेंट लड़के ही आए थे, कहने का मतलब कि चार लाख तिरासी से चौरासी हजार आप बोल सकते हैं लड़का लड़की मिलाकर पार्टिसिपेट किए हैं। लड़कियों का CUT OFF अभी क्यों जाएगा कम, मैं आपको बता देता हूँ, बहुत कम लड़कियां इसमें फॉर्म अप्लाई किए हैं। सेंटर पर भी आप ध्यान देते होंगे तो आपके रूम में अगर मान लीजिए आपके रूम की क्षमता चौबीस है या आपके रूम की क्षमता तीस है, एक, एक आपके रूम में जितना स्टूडेंट बैठे हैं तो उसमें से दो से तीन लड़कियां ही आपको दिखाई देती होगी या मैक्सिमम चार। जैसे क्या हो कि लड़कियों की संख्या कम है इसलिए लड़कियों का CUT OFF प्रभावित होगा, लड़कियों का CUT OFF कम जाएगा, सीट भी इनका रिजर्व होता है, ठीक। अब चलते हैं मेन मुद्दे पर कि लड़कियों का CUT OFF कितना जाएगा और लड़कों का क्या CUT OFF जाएगा। देखिए अगर आप चाहते हैं तो इसे प्लस माइनस दो कर लीजिएगा, प्लस माइनस दो में रह रहे हैं, रेंज में है तो आप समझिए एकदम आपको सेफ माना जाएगा। पहले मेल का हम देख लेते हैं कि जनरल का तिरसठ से पैंसठ, ए डब्ल्यू एस का छप्पन से अंठावन, बी सी कैटेगरी का अंठावन से साठ, ई बी सी का पचपन से संतावन, एस सी का पचास से बावन, एस टी का अड़तालीस से पचास। अब लोगों के दिमाग में ये होगा कि सर मान लीजिए कोई लड़की है, वो अब ये तिरसठ से पैंसठ से अधिक ला देती है, सत्तर नंबर ला देती है, तो वो किस में आएगी, तो वो जनरल में आएगी, भले ही वो किसी कैटेगरी का आती हो, लेकिन उसका जो रिजल्ट होगा वो जनरल में। ये जनरल कहने का है, ये अनरिजर्व होता है, इसे में अदर स्टेट वाले भी लड़के फाइट करते हैं और लड़कियां का होगा तो लड़कियां फाइट करती हैं, ठीक है। यहाँ पर ये अदर स्टेट वाले जो अनरिजर्व होता है फोर्टी परसेंट, उसी में लड़कियां लड़के फाइट करेंगे अदर स्टेट के, इसलिए इसका CUT OFF आप देखिएगा कोई ज़्यादा होता है और कंपेयर देखिएगा तो और आपको categorywise. बाकी देखिएगा जो भी आपको categorywise है ये प्रभावित होता है। और ऐसे ही आप देखिएगा जब भी रिजल्ट आएगा मैं आपको आरटीआई लगाऊंगा और बताऊंगा कि देखिए CUT OFF कितना गया है, क्योंकि पचास हजार से अधिक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट लड़के से बात करने के बाद ही मैं इस मुद्दा पर पहुंचा हूं। काफी अभ्यर्थी बोल रहे थे कि सर बता दीजिए कि आखिर कितने अभ्यर्थियों का आपने डाटा लिया। तो देखिए डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बात करें तो पचास हजार लगभग। अब मैं आपको पर्सनली बात किया हूँ मैसेज और कॉल, कॉल के थ्रू अगर बात किए तो अपने जो भी पेड वाले ग्रुप वाले लड़के और भी हैं जैसे उनसे बात किया, बहुत से लड़के के पास मिला सेंटर के पास, उन लोगों से बात किया, लड़कियों से बात किया, तो ओवरऑल जाकर मैं यहाँ पर ये निर्णय लिया हूँ कि इतना आपका जाएगा। अगर लड़कियों के इसमें से दो स्कोर कम भी है, दो नंबर, तो वो कोई चिंता करने की बात नहीं है। अगर प्लस में है तो समझिए एकदम आपको सेफ माना जाएगा। फिर हम बात करते हैं मेल में। मेल में कट ऑफ अक्सर अधिक जाता है, आप सभी लोग जानते हैं कि सब लोग तैयारी अच्छे से कर रहे हैं, बहुत पहले से कर रहे हैं, लेकिन कंफ्यूजन में बहुत से लड़के पाँच से छः क्वेश्चन गलत कर देते हैं। रिजल्ट का देखिए, रिजल्ट एग्जाम में क्या कहता है कि रिजल्ट यही कहता है कि अगर आसान क्वेश्चन है तो उसे सही करो, क्योंकि आसान क्वेश्चन अगर आपसे गलती होने लगेगा तो कहीं ना कहीं आपको रेड जोन में जाना पड़ेगा और रिजल्ट नहीं होता है। तो पढ़ने वाले स्टूडेंट से यही एक आग्रह होता है कि वो आसान क्वेश्चन ना गलत करे, क्योंकि हार्ड क्वेश्चन तो सबसे गलत होता है। अब यहाँ पर देखिए जनरल, जनरल का जो आप छिहत्तर से अठहत्तर के बीच में, ए डब्ल्यू एस के इकहत्तर से तिहत्तर, बी सी कैटेगरी का तिहत्तर से पचहत्तर, ए बी सी का सत्तर से बहत्तर, एस सी का छियासठ से अंठावन और एस टी का बहत्तर से चौहत्तर, क्योंकि एस टी का बहुत कम सीट रिजर्व होता है और लड़के फाइट ज़्यादा करते हैं। अब यहाँ पर बहुत से लड़के बोलेंगे कि सर इतना कटअप नहीं जाएगा, इससे अधिक जाएगा। देखिए इसमें से आप माइनस दो और प्लस दो कर सकते हैं, प्लस दो है तो और भी बेहतर है और माइनस भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर बोलेंगे सर कि इतना आपको जो कटअप बता रहे इससे अधिक जाएगा, कोई पचासी बता रहे, कोई सतासी बता रहे। देखिए तेईस सौ अस्सी सीट है, तेईस सौ अस्सी का अगर दुगुना सिलेक्शन लिया जाता तो आपका बात मैं मान लेता, लेकिन इसका पांच गुना सिलेक्शन करना है। और जिस तरीका से एग्जाम CSBC द्वारा इस बार कंडक्ट कराया गया, इतना भी नहीं है कि होर हल्ला जो हो रहा है कि इतना वायरल हो गया, ये हो गया। मैं जान रहा हूं कि बहुत से सेंटर पर ऐसा हुआ है, मैं समय समय पर आवाज़ भी उठाता हूं, लेकिन जो आप लोग बता रहे हैं कि अस्सी प्लस कटअप जाएगा, पचासी प्लस कटअप जाएगा, वो कभी नहीं होने वाला है। नहीं रिटर्न में कभी इतना कटअप गया है, नहीं जाने वाला है। एक बात ध्यान में रखिएगा, क्योंकि कंफ्यूजन के कारण भी बहुत से क्वेश्चन गलत होते हैं। अगर दोनों शिफ्ट मिला लिया जाए फर्स्ट और सेकेंड शिफ्ट का, तो दस क्वेश्चन तो ऐसा था दोनों शिफ्ट मिलाकर दस से पंद्रह, जो कि कोई भी गलत कर सकता है अगर डीपली नहीं पढ़ा है। जैसे कि इंग्लिश का अंदर का जो कहानी है या पोट्री है, या हिंदी का जो अंदर के कहानी पोट्री है, या नाम जो हिंदी के जो लिखे हुए पाठ के नाम, अगर नहीं पढ़े डीपली तो आपको गलत हो सकता है। और ऐसे कंफ्यूजन में गलत जो सही वाले भी क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। इसलिए मैंने बताया कि आपका ये रेंज में कट ऑफ जाएगा। बाकी अपना स्कोर आप लिख सकते हैं। आपको क्या करना है कमेंट बॉक्स में अपना कैटेगरी लिखना है। मान लीजिए कोई बीसी कैटेगरी से आए तो बीसी लिखना है और अपना स्कोर लिखना है। सत्तर आ रहा है तो सत्तर लिखिए, बहत्तर आ रहा है तो बहत्तर, या रेंज में लिख सकते हैं कि सत्तर से बहत्तर, ठीक। इससे ये पता चलेगा, खुद ही लड़के जब कमेंट करने देखने जाएंगे तो ये पता चल जाएगा कि उनका स्कोर कितना हो रहा है और अपने से ही आप ये सोच पाएंगे कि नहीं ये सर जो बताए हैं वो सही बताए, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगता है लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।